हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संध्या, स्वागत है आपका shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। आई होप आपको जरूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज बनाएंगे व्रत वाली aalu ki sabji. बनाना बहुत इजी है और बहुत ही कम सामान में बनकर ये तैयार हो जाती है। आप इसे किसी भी व्रत में खा सकते हैं अगर आप फास्ट रखते हैं, या फिर अभी नवरात्र चालू होने वाला है कल से, तो आप व्रत रख रहे हैं या घर में कोई व्रत रख रहा है तो आप इस तरह से aalu ki sabji ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनती है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो यहाँ मैंने आलू को उबाल लिया है कुकर में डाल के, तो आपको जितना बनाना होगा आप उतना ले लीजिएगा। और इसे मैंने तीन सीटी लगाया था कुकर में और तीन सीटी में ये आलू अच्छे से उबल गया। तो इसके हम छोटे-छोटे टुकड़े कर देंगे, ज़्यादा मतलब बड़े भी नहीं और ज़्यादा छोटे भी नहीं। साइज आप अपने पसंद के अनुसार रख सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो आप उस तरह से कट कर लीजिएगा। तो चलिए पहले आलू को मैं पहले कट कर लेती हूँ। तो ये देखिए आलू को मैंने कट कर लिया, दो चार आलू मैंने बचा दिए, ज़्यादा हो रहा था तो मैंने रख दिया है उसे फ्रिज में। अब यहाँ एक पैन चढ़ा दिया, अब इसमें डालेंगे घी हम। तो घी में इसलिए बना रहे हैं क्योंकि ये व्रत वाली सब्ज़ी बन रही है, तो व्रत में जब भी सब्ज़ी बनती है या कोई भी चीज़ बनती है तो वो फिर घी वाली ही बनती है, तेल वाली नहीं बनती। तो इसलिए आप घी का इस्तेमाल कीजिएगा। और अगर बिना व्रत के बना रहे हैं ना तो आप इसे तेल में बना सकते हैं, लेकिन व्रत के लिए बनाएं तो घी में ही बनाइएगा। दो चम्मच इसमें घी डाल दिया और घी जैसे ही पिघल गया इसमें जीरा डाल दिया। जीरा को हम भून जाने देंगे और इसके बाद इसमें डाल देंगे आलू। आलू को डाल के इसे हमें एकदम अच्छे से फ्राई करना है। इस टाइम में गैस का फ्लेम हम मीडियम टू हाई रखेंगे, लो मत रखिएगा। और लगातार चलाते हुए इसे हमें फ्राई करना है। अगर चलाना छोड़ देंगे ना तो आलू जो है चिपकने लगेगा, क्योंकि यहाँ हमने घी का यूज़ किया है ना तो फिर चिपकने लगता है आलू, इसलिए इसे चलाते रहिएगा। तो चलिए आलू को पहले फ्राई कर लेंगे और इसमें ना एकदम थोड़े मसाले हमें डालने हैं। आपको मैं बताऊंगी कि इसमें क्या मसाले डालने, डालना है और कितना डालना है। थोड़ा सा अदरक लिया है, इसे ऐसे कद्दूकस करके डाल देंगे तो इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो छोटा टुकड़ा लिया था अदरक का और इसे भी डाल के अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे। ये बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है ये सब्ज़ी। आप इसे ना ऐसे भी कभी नाश्ते में बना सकते हैं, पूड़ी पराठे के साथ में झटपट बन जाती है। और आप इसे टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे इसमें जीरा पाउडर, ये जीरा पाउडर है आधी चम्मच। अगर जीरा पाउडर ना हो तो जीरा को पीस के आप पाउडर बना सकते हैं। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला। तो मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर लीजिएगा, अगर चटपटा ज़्यादा पसंद हो तीखा तो ज़्यादा कर लीजिएगा या फिर कम कर लीजिएगा।
बस मसाले में यही डालना है हमें, जीरा पाउडर, काली मिर्च यानी गोल मिर्च का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम थोड़ी देर और भून लेंगे ताकि इसका जो मसाले का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब यहाँ डाल रही हूँ मैं काला नमक। तो यहाँ हमें प्लेन वाली नमक यूज नहीं करनी है, काला नमक डालना है। तो काला नमक डाल दिया स्वाद के अनुसार और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे ऐसे भी खाएंगे ना तो भी बहुत अच्छी लगती है ये। अब लगातार चलाते हुए इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे और लास्ट में इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती और ये हमारी व्रत वाली आलू की चटपटी तीखी सब्जी बनकर चटपट तैयार हो जाएगी। आखिरी में इसमें डालेंगे नींबू का रस थोड़ा सा, ताकि थोड़ा चटपटा सा हो जाए ये। अगर आपको पसंद ना हो तो नींबू मत डालिएगा, लेकिन थोड़ा डालने से ना टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। गैस को बंद कर दिया। ये नींबू लिया है मैंने, नींबू को इसमें ऐसे निचोड़ के हम डालेंगे। ध्यान रहे बीजा इसमें जो बीज रहते हैं ना वो ना जाए। तो मैं एक हाथ में बीज जो है रख ले रही हूँ, तो पूरा नहीं डाल रही मैं, कम से कम एक डेढ़ चम्मच जैसे डाल देंगे इसमें। और इसे भी डाल के मिक्स कर देंगे। ऊपर से हरी धनिया पत्ती डाल देंगे। तो इसे बारीक बारीक काट लेती हूँ और इसे ऊपर से ऐसे डाल देंगे। तो आप एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा, बहुत जल्दी से बन जाती है। और ये सब्ज़ी ना दाल चावल किसी के साथ भी अच्छी लगती है। मतलब ये नहीं है कि आप व्रत में ही बनाएं, बिना व्रत के भी अगर आप झटपट बनाना चाहते हैं ना, तो अगर आपको मॉर्निंग में कोई इजी सब्जी बनानी हो टिफ़िन के लिए, तो आप आलू उबाल के फ्रिज में रख दीजिए और सुबह आप झटपट से इस तरीके से आप aalu ki sabji बना सकते हैं। तो धनिया पत्ती बारीक बारीक काट के डाल देना है, तो देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और टेस्ट भी आ जाता है अच्छा। तो धनिया पत्ती डाल दिया, इसे भी मिक्स कर देंगे। अब इसे आप सर्व कर सकते हैं आराम से। तो आपने देखा होगा ज़्यादा देरी नहीं लगा मुझे बनाने में, पाँच से सात मिनट लगे और ये हमारी आलू की तीखी चटपटी खट्टी सी सब्जी बनकर तैयार हो गई। तो I hope आपको आज की ये easy recipe पसंद आए फ्रेंड्स। और अगर आज की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। आपको मैं पास से दिखा रही हूँ, आप देख रहे होंगे इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है देखने में ही। तो बहुत इजी है और एकदम कम सामान में ये बनकर सब्जी जो है तैयार हो जाती है। अगर आलू की इजी सब्जी बोले ना तो यही है जो सबसे इजी तरीके से बन जाती है। और अभी नवरात्र का टाइम आ रहा है, आप आराम से इस सब्जी को बनाइए। बस आप इसमें काला नमक और घी यूज़ कीजिएगा, प्लेन नमक और तेल यूज मत कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मुलाकात होगी एक अच्छी सी शानदार रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।